नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now recently देखा गया कि इंडिया ने लिटरली शॉक कर दिया है Russia को वर्ल्ड कोर्ट में। इंडिया ने एक्चुअली Russia के अगेंस्ट Vote कर दिया। ये पहली बार है ukraine वॉर के बाद जब इंडिया ने किसी वर्ल्ड स्टेज पर Russia के अगेंस्ट Vote किया है। इससे पहले आप देख लीजिए हर जगह ही इंडिया ने एब्सटेन किया है या तो कभी रेयरली Russia के पक्ष में Vote किया है। यहाँ पे आप देख पाएंगे, ये आपको लिखेगा आर्टिकल एनडीटीवी का, in world court indian judge votes against Russia for invading Ukraine. बहुत ज़्यादा बड़ी बात है अपने आप पे। हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में कि वर्ल्ड कोर्ट में ऐसा क्यों हुआ है, क्यों अब तक इंडिया एब्सटेन कर रहा था, मगर इस पर्टिकुलर केस में जो भारत के भेजे गए जज है जस्टिस दलवीर भंडारी, इन्होंने Russia के अगेंस्ट Vote किया। इवन दो चाइना इस केस में भी Russia के साथ खड़ा रहा, चाइना ने Russia के पक्ष में Vote किया है। नाउ पहली बात तो यहाँ पे आपको ये समझना होगा कि वर्ल्ड कोर्ट को ही कहते हैं international court of justice, दोनों अलग नहीं है, both are the same. World court थोड़ा आपके लीजिए मीडिया टर्म है, आर्टिकल्स में पब्लिश होती है। अब international court of justice आपको कहां पर मिलेगा? नेदरलैंड्स में, नेदरलैंड्स के शहर the Hague में। एक बार मैप में आपको दिखा देता हूं प्रॉपर क्लैरिटी के लिए। सो, यहां पर आप देख पाएंगे ये है एशिया का मैप और ये यहां पर है हमारा प्यारा भारत। नाउ आपको अगर वर्ल्ड कोर्ट देखना है तो आपको जाना होगा यूरोप की तरफ। यूरोप में आपको पता होगा एक देश है नेदरलैंड्स, ठीक है, ये यहाँ पे नेदरलैंड्स है और नेदरलैंड्स में आपको मिलेगा international court of justice. Netherlands की कैपिटल क्या है? एम्स्टर्डम। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये यहाँ पे है international court of justice. ये यूनाइटेड नेशंस के जो छह प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं उनमें से एक है और इंटरेस्टिंगली ये अकेला यूएन का प्रिंसिपल ऑर्गन है जो आपको यूएसए से बाहर मिलेगा। अब रिसेंटली यहाँ पर क्या हुआ कि जब Russia ने बड़े स्केल पर आक्रमण कर दिया ukraine पर, ukraine की इन्वेजन स्टार्ट कर दी, फिर फरवरी 24 को, फरवरी 24 या 26 के आसपास ukraine की लीडरशिप पहुंची international court of justice में। क्यों? क्योंकि देखिए international court of justice का काम यही है कि कंट्रीज के बीच में जो मसले खड़े हो जाते हैं उनको सॉल्व करवाना। जो इंडस वाटर ट्रीटी को लेकर इश्यूज कभी-कभी आते हैं, पाकिस्तान कभी कंप्लेन करता है कि पानी हमको कम दे रहे हैं, या फिर कुलभूषण जाधव का केस आता है, सारे cases international court of justice ही देखता है। तो ukraine की सरकार भी यहाँ पर पहुंची कि देखिए Russia ने इन्वेजन कर दी है, Russia यहाँ पर गलत कर रहा है, तो Russia के अगेंस्ट हम यहाँ पर फाइल करते हैं एक केस। और फिर तब से लेकर अब तक एक पूरा केस चला इस इशू पर और फाइनली देखा गया recently international court of justice ने दिया है वर्डिक्ट। अब international court of justice भी एक प्रॉपर कोर्ट की तरह फंक्शन करता है। यहाँ पर कितने जज बैठते हैं? पंद्रह जज। जी हाँ, पंद्रह जज यहाँ पर बैठते हैं जो दुनिया भर की विमेन कंट्रीज से होते हैं और ये सब जजेस जो फैसला देते हैं उनकी फिर वोटिंग होती है। अब मान लो कि कल को कोई केस आ जाता है यूएसए और कनाडा के बीच में, तो यहाँ पर वोटिंग होगी। अगर मान लीजिए पंद्रह में से आठ जजेस ने कहा कि यूएसए ठीक है, सेवन जजेस ने कहा कि कनाडा ठीक है, तो यूएसए के पक्ष में जाएगा फैसला। तो अभी के लिए आप अगर देखो तो ये सब जजेस हैं वर्ल्ड कोर्ट के। जी हाँ, अभी के लिए यूएसए का भी जज भी यहाँ पर बैठता है। ये बाय the way president है फॉर the time being, चाइना के भी यहाँ पर जज है, फ्रांस के भी हैं, ऑस्ट्रेलिया, Russia, इंडिया के भी यहाँ पर जज बैठते हैं, जर्मनी के भी है, जापान के भी हैं। और यहाँ पर अपने जज को लेकर आना अपने आप में बहुत ही बड़ी बात होती है। पूरी इस पर वोटिंग होती है यूनाइटेड नेशंस में, आपको कंट्रीज को अपने साइड लेना होता है, तब जाके आप एक जज भेज सकते हैं वर्ल्ड कोर्ट में। इंडिया ने 2017 में यूनाइटेड किंगडम को हरा दिया था वोटिंग में, और ये पहली बार था इतिहास में जब United Kingdom all together world court से बाहर हो गया। और ये करके दिखाया था इंडिया ने। यूके के लिए एक बहुत ही बड़ी एम्बेरसमेंट थी कि इनके जज की जगह अब indian judge बैठेगा वर्ल्ड कोर्ट में। तो अब रिसेंटली क्या हुआ, इन पंद्रह जजेस के सामने ukraine ने रखा अपना पक्ष कि देखिए हम इंडिपेंडेंट कंट्री, Russia ने इन्वेजन स्टार्ट कर दी हमारे देश की, बॉम्बिंग कर रहे हैं हम पे, ये इमेजेस हैं, ये वीडियोस हैं, आप बताइए आपका यहाँ पर क्या वर्डिक्ट है। अब सिंस Russia देखिए इस पर्टिकुलर केस में कंप्लीटली गिल्टी है, Russia को यहाँ पर डिफेंड कर पाना काफी मुश्किल है, तो Russia ने ऑल टुगेदर इस पूरे केस को ही बॉयकॉट कर दिया। Russia ने अपनी तरफ से कोई वकील यहाँ पर भेजा ही नहीं। इन्होंने सिंपली यहाँ पर यह कहा पहली बात तो कि देखिए ये इन्वेजन थोड़ी ना है, ये वॉर थोड़ी ना है, ये तो मिलिट्री ऑपरेशन है। अब मैंने ये भी नोटिस किया, बीच में एक ukraine का वकील था, वो भी थोड़ा शरारती था, उसने भी बोल दिया कि Russia पर भी सैंक्शन थोड़ी लगे हैं, Russia की तो इकोनॉमी ठीक करी जा रही है, जो ये माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल सब निकले हैं और ये स्विफ्ट से बाहर कर दिया Russia को, ये सैंक्शन थोड़ी ना है। तो देखिए मॉकिंग यहाँ पर खूब चल रही थी। और इस बीच यहाँ पर फिर आया वर्डिक्ट। इंटरेस्टिंग बात देखिए, वर्डिक्ट आया थर्टीन टू टू, मतलब कि तेरह जजेस ने यहाँ पर कहा कि Russia गुनाहगार है, Russia को इमीडिएट बेसिस पर जो इन्वेजन है ukraine की ये रोकनी चाहिए। सिर्फ दो जजेस ने कहा कि Russia एक मिलिट्री ऑपरेशन कर रहा है, ये करने का इनको हक है। अब ये दो जज आप समझ सकते हैं कौन से होंगे, एक तो चाइना के जज है यहाँ पर, उसके अलावा है Russia के जज। बाकी जो तेरह जज है यहाँ पर इंडिया समेत फ्रांस, ब्राजील, यूएस, वेरियस और कंट्रीज के, लेबनान, जापान, सभी कंट्रीज ने ये कहा कि Russia को इमीडिएटली ये वॉर रोकनी चाहिए, Russia यहाँ पर गलत काम कर रहा है। और आप अगर पूरी जजमेंट पढ़ेंगे जहां पर इंडिया के जज ने भी Russia के अगेंस्ट Vote किया है, तो वहां पर यह लिखा है कि पुतिन भी आज के समय बहुत ज़्यादा अजीब सा बिहेवियर दिखा रहे हैं। अब रिसेंटली वर्ल्ड मीडिया ने यह भी रिपोर्ट किया है, पहली बात तो पुतिन बहुत ब्लोटेड लग रहे हैं, इनकी शक्ल पे साफ लग रहा है कि ये फंस चुके हैं, इनको उम्मीद थी नहीं कि ये वॉर इस तरीके से प्ले आउट होगी। आप देखेंगे हर तरफ से काफ़ी ब्लोटेड लग रहे हैं। रिसेंटली ये भी देखा गया कि इन्होंने ये कहा है कि जो भी इनके देश में गद्दार हैं उनको ये सज़ा देंगे, और जो भी रशियंस बाहर आज के समय रुके हैं यूएस में और जगह, वो भी गद्दार हैं, उनमें से भी अगर किसी ने Russia के अगेंस्ट बात करी तो उसको भी ये सज़ा देंगे। तो बहुत ज़्यादा अल्ट्रा अग्रेसिव हो चुके हैं पुतिन। और जो वीडियोज आ रही है ukraine से कि अब हॉस्पिटल्स पर बॉम्बिंग हो रही है, जो सिविलियन एरियाज है वहाँ पर भी बॉम्बिंग हो रही है, ये सब देखकर मैं समझ सकता हूँ indian judge के लिए बहुत ही मुश्किल हो गया होगा यहाँ पर Russia को डिफेंड करना। क्योंकि देखिए यहाँ पर एब्सटेन का ऑप्शन नहीं होता। World Court में या तो आप कहेंगे कि वर्डिक्ट में Russia गिल्टी है या फिर आप कहोगे इनोसेंट है। चाइना ने ओपनली कह दिया अभी भी ये सब देखकर भी कि Russia इनोसेंट है। indian judge के लिए बहुत ही डिफिकल्ट हो गया था इस पर्टिकुलर केस में Russia को डिफेंड करना, क्योंकि और केसेस में आप अगर देखें तो इंडिया ने एब्सटेन किया है यूएन में, जहां पर बात करी गई कि Russia पे सैंक्शन लगाने हैं या फिर क्या Russia की वॉर सही है, वहां पे हमेशा इंडिया ने एब्सटेन किया है। उसके जियोपॉलिटिकल रीजंस भी थे, मगर indian judge जो हैं यहाँ पर, उन पर इंडिया ने कभी भी फॉरेन पॉलिसी का प्रेशर नहीं डाला। इंडिया ने यहाँ पर यह पॉलिसी रखी है कि हमने अपने जज को भेजा है World Court में, ये एज एन इंडिपेंडेंट माइंड खुद डिसाइड करेंगे कि इनको क्या फैसला लेना है। इंडिया की तरफ से ऑर्डर यहाँ पर नहीं जाएगा। ऑब्वियसली चाइना में केस डिफरेंट है, चाइना कंप्लीट कंट्रोल रखता है अपने जज पर even at the World Court. तो यहाँ पे मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि क्या आप मानते हैं कि indian judge का जो ये डिसीजन था एट the World Court, क्या आपके हिसाब से सही है, या फिर आप मानते हैं कि जो चाइना ने किया है वो भी हम कर सकते थे, थोड़ी हम इससे Russia को ज़्यादा फ्रेंडशिप दिखाते, या फिर आपका यहाँ पर कहना है कि नहीं ये वॉर बहुत आगे बढ़ चुकी है, कहीं ना कहीं indian judge ने यहाँ पर Russia के अगेंस्ट Vote करके सही किया है। तो लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जेन्युइनली जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन। और हाँ, यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि जो ये जजेस होते हैं World Court के, इनका टेन्योर होता है नौ साल का, नाइन ईयर्स। तो indian judge जो है ये यहाँ पर बने रहेंगे दो हज़ार सत्ताईस तक। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार upsc एग्जाम के लिए जेन्युइनली प्रिपेयर करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक upsc, इस पर क्लिक करो और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे upsc कॉम्बो पैकेज, जिसके अंदर आप upsc प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी कर सकते हैं इन अ सिंगल परचेज। ये सारे कोर्सेज आप Unacademy पे अलग अलग परचेज करोगे, आपको आराम से ten to fifteen thousand rupees extra pay करने होंगे। तो एक तो यहाँ पे आपकी सेविंग होती है, उसके ऊपर एडिशनल यहाँ पे आपकी सेविंग होगी अगर आप यूज करते हैं promo code PD10, the prices will just fall even more. So use the code PD10 and save your hard earned money. तो इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.